हेलो एवरीवन, तो आज का हमारा ये कंपाउंड है। आ, देखने से तो बड़ा कॉम्प्लेक्स लग रहा है कि इसमें ये क्या लगा हुआ है, एक दो तीन मिथाइल लगा है और वही मिथाइल किसी स्ट्रेट चेन में नहीं, अलग से कार्बन में लगा हुआ है। अच्छा, जनरली तो ये मिथाइल था, लेकिन अब इसमें तीन लग गए, पता नहीं क्या है, कैसे करेंगे नेमिंग, चलिए देखते हैं। देखिए, इसकी नेमिंग करने के लिए यदि आप कर पाएंगे तो इसको ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में बताइए, वीडियो को पॉज करके, अदरवाइज हम लोग एक मिनट में इसको कंप्लीट करते हैं। देखिए ध्यान से, लॉन्गेस्ट चेन तो कंफर्म है कि जो है इधर से यदि हम करें one two three four five six seven, तो सात कार्बन की चेन है। तो चलो वो सब तो छोड़ो, वो तो क्लियर है, हमें इसको देखना, ये जो यहाँ पे सिस्टम लगा है इसका हम नेमिंग कैसे करें। तो एकदम सही है कि हमें जो ये कॉम्प्लेक्स सब्सटीट्यूएंट लगे होते हैं हमें इनकी नेमिंग पहले करनी होती है। तो ध्यान से देखो, इस कार्बन से ये एक चेन जुड़ी हुई है जो कि दो कार्बन की चेन है। अच्छा, यदि ये दो कार्बन की चेन है तो हम नेमिंग कैसे करें, मतलब इसका जो नंबरिंग कैसे करें। तो नंबरिंग हम इधर से भी कर सकते हैं वन टू, या इधर से कर सकते हैं। तो हमें हमेशा नेमिंग जो है किधर से स्टार्ट करते हैं, किसी भी कॉम्प्लेक्स सब्सटीट्यूएंट का जो आपकी पेरेंट चेन है उधर से स्टार्ट करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, यदि इस जहां जिस कार्बन से जुड़ी हुई है हमें उधर से ही नंबरिंग कर स्टार्ट करना होता है। तो हमारा एक ये कार्बन हो गया, देखो ध्यान से, हम इधर से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे, कंफर्म है जो पेरेंट चेन से जिधर से जुड़ा है वही हमारा फाइनल, हम उधर से ही करेंगे और कोई कंफ्यूजन नहीं। तो जब आप इधर से करोगे तो ये आपका पहला कार्बन और ये आपका आएगा दूसरा कार्बन। सो पहले कार्बन पे यहाँ ध्यान से देखो क्या है, one comma one dash di methyl, ठीक। अभी उसको छोड़ दो, पहले केवल इसको देखो, one comma one di methyl हो गया। और ये टोटल क्या चीज़ है, टोटल एथाइल है, दो कार्बन की चेन है, तो हम इसको लिख देंगे एथाइल, ठीक है। तो ये जो सब्सटीट्यूएंट लगा था ना उसका नेमिंग तो आपने कर लिया, one comma one di methyl ethyl, ठीक। अब ये सेट पूरा किस कार्बन पे लगा है, तो इधर से जाओगे वन टू थ्री फोर, अब हम पेरेंट चेन की बात करते हैं फोर, इधर से भी आओ तो फोर पे नंबर है, ठीक है, दोनों साइड से फोर आ रहा तो नो प्रॉब्लम। तो अब हम इस जो कॉम्प्लेक्स सब्सटीट्यूएंट का आपने जो नेम लिखा, अब हम इसको एक ब्रैकेट बनाएंगे और यहाँ पे लिख देंगे फोर डैश, ठीक है ना। फोर यानी चौथे नंबर के कार्बन पे ये कॉम्प्लेक्स सब्सटीट्यूएंट लगा है जिसका नाम है one comma one di methyl ethyl, और टोटल हमारा जो है यहाँ पे फोर एंड थ्री सेवन है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे हेप्टेन, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे तरीके से हुआ, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि हम कॉम्प्लेक्स सब्सटीट्यूएंट का पहले अलग कर लेंगे, फिर उसको हम ब्रैकेट में लिखेंगे और उस नंबर ऑफ कार्बन को लगाएंगे, बाद में जो नॉर्मल चेन होती है वो लगा देते हैं। अब मान लो यहाँ पे कहीं यहाँ इथाइल होता है, यहाँ मिथाइल होता, तो कोई दिक्कत नहीं, हम ये सेट लिखने के बाद उसको भी लिख देते और नॉर्मल हमारी चेन हो जाती, ठीक है। तो इसी तरह के कॉम्प्लेक्स जो है स्ट्रक्चर का iupac नेम समझने के लिए और इसको डिटेल में जानने के लिए, अच्छे अच्छे रूल्स को समझने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। यदि आपको कोई क्वेश्चन है, कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालिए। Thank you.